Happy birthday sachinpilot. जी हां, इस समय पूरे राजस्थान में सिर्फ एक ही आवाज सुनाई दे रही है, वो है sachinpilot को उनके जन्मदिन पर विश करने की। 7 सितंबर 1977 को राजेश पायलट और रमा पायलट के घर पर नन्ही किलकारियां गूंजी। राजेश पायलट और रमा पायलट ने बड़े प्यार से इस बच्चे का नाम रखा sachinpilot. उस समय राजेश पायलट को यह पता नहीं था कि जिस तरीके से राजनीति में मैंने मील का पत्थर साबित किया है, उसी तरीके से मेरा बेटा भी इस नाम को आगे बढ़ाएगा। जी हां, sachinpilot इस समय न सिर्फ राजस्थान साथ ही पूरे देश की राजनीति में अपना एक अलग मुकाम रखते हैं। समर्थकों की जितनी भीड़ sachinpilot के पीछे है, उतनी भीड़ किसी भी राजनेता के पीछे नहीं देखी जा सकती। महज 26 साल की उम्र में sachinpilot ने अपना राजनीतिक करियर शुरू किया। 2004 में sachinpilot ने अपनी गृह भूमि, अपनी जन्मभूमि से अपने राजनीतिक करियर की शुरुआत की और उन्होंने लोकसभा का चुनाव लड़ा। पहले ही चुनाव में sachinpilot को एक बड़ी जीत हासिल हुई। उसके बाद 2009 में उन्होंने अपनी सीट को बदला और अजमेर चले गए। अजमेर में 2009 में sachinpilot ने किरण माहेश्वरी को भारी मतों के अंतर से हराते हुए फिर से जीत हासिल की, जिसके बाद केंद्र की नजरें sachinpilot पर पड़ी और sachinpilot को महत्वपूर्ण जिम्मेदारी से नवाजा गया। लेकिन 2014 का समय sachinpilot का नहीं था। sachinpilot ने 2014 में फिर से अजमेर की सीट से लोकसभा चुनाव में अपना भाग्य आजमाया, लेकिन उस समय वहां के मौजूदा विधायक सांवरलाल जाट ने उनको करारी शिकस्त दी। लेकिन आलाकमान का भरोसा sachinpilot से नहीं डगमगाया। 2013 में congress राजस्थान में बुरी तरीके से हारी थी। बीजेपी ने 2013 के विधानसभा चुनाव में प्रचंड जीत हासिल की थी। congress को महज 21 सीटों पर समेट दिया। ऐसे में कार्यकर्ताओं का विश्वास जो डगमगा चुका था, हार इतनी ज्यादा हावी हो गई थी कि लग रहा था अब congress वापसी नहीं करेगी। उस समय आलाकमान ने sachinpilot पर भरोसा जताते हुए 2014 में पीसीसी चीफ बनाते हुए उनको महत्वपूर्ण जिम्मेदारी दी।
sachinpilot हालाँकि एक युवा नेता, जब 2004 में वह लोकसभा का चुनाव जीते थे तो उस समय सबसे कम उम्र का एमपी बनने का गौरव भी sachinpilot ने हासिल किया। 2014 में पीसीसी चीफ की ज़िम्मेदारी तो उनको दी गई, लेकिन बिखरे हुए congress को फिर से एकजुट करना उनके सामने सबसे बड़ी चुनौती भी थी। 2014 से लेकर 2018 तक sachinpilot लगातार congress को मज़बूत करने में जुटे रहे। पूरे राजस्थान के दौरे किए, कार्यकर्ताओं में एक नई जान फूंकी और जब 2018 का चुनाव हुआ और परिणाम आया तो हर तरफ़ sachinpilot की जय जयकार हुई। हालाँकि sachinpilot ने 2018 में टोंक का रुख करते हुए वहाँ से विधानसभा का चुनाव लड़ा और यूनुस खान को भारी मतों से हराया। उस समय यह लग रहा था कि sachinpilot प्रदेश के मुख्यमंत्री बनेंगे, लेकिन नियति को कुछ और ही मंजूर था। sachinpilot और ashokgehlot का मुख्यमंत्री की कुर्सी को लेकर जो झगड़ा हुआ वो जग जाहिर है। आला कमान ने बीच बचाव किया, मुख्यमंत्री की कुर्सी ashokgehlot के पाले में गई तो sachinpilot को प्रदेशाध्यक्ष रहते हुए उप मुख्यमंत्री का जिम्मा भी सौंपा गया। लेकिन sachinpilot इस पद से शुरू से ही नाराज़ नज़र आ रहे थे। लेकिन जुलाई 2020 में आखिरकार sachinpilot का गुस्सा फूट पड़ा और उन्होंने लगभग डेढ़ दर्जन विधायकों के साथ ashokgehlot को आँखें दिखा दी। और इसके साथ ही sachinpilot का उस समय का एक बयान काफी वायरल हुआ कि ashokgehlot की सरकार अल्पमत में है। sachinpilot अपने समर्थकों के साथ मानेसर चले गए थे, लेकिन आला कमान से ashokgehlot की नजदीकियाँ, इसके साथ ही ashokgehlot को निर्दलीय और बसपा के विधायकों का साथ मिलने के बाद ashokgehlot फिर से मजबूत हो गए और sachinpilot को आँखें दिखाने लगे। हालाँकि इतना सब कुछ होने के बाद आलाकमान ने sachinpilot से समझाइश की और इसकी कड़ी बने rahulgandhi और priyankagandhi. दोनों की समझाइश काम आई और sachinpilot ने ashokgehlot के साथ समझौता कर लिया। लेकिन sachinpilot के मन में कहीं ना कहीं मुख्यमंत्री बनने की टीस नजर आ रही थी। समय-समय पर sachinpilot के बयान ashokgehlot के खिलाफ थे और उसके बाद लगातार राजस्थान की राजनीति में इन दोनों का झगड़ा कभी-कभी बाहर आने लगा, या यूँ कहें कि विधानसभा चुनाव 2023 से पहले इनका झगड़ा चरम पर पहुँच गया था और इसका खामियाजा congress को हार के साथ भुगतना पड़ा।
sachinpilot का राजनीतिक करियर में अब तक सिर्फ 5 चुनाव लड़े हैं। पहला चुनाव उन्होंने 2004 में दौसा से लड़ा था, 2009 का चुनाव अजमेर से, 2014 का चुनाव उन्होंने अजमेर से फिर लड़ा था जिसमें उनको हार का सामना करना पड़ा था। तो 2018 का चुनाव उन्होंने टोंक से और 2023 का चुनाव भी उन्होंने टोंक से लड़ा और जीत भी हासिल की। sachinpilot के समर्थक लगातार बढ़ते ही जा रहे हैं, उनकी इमेज लगातार बदलती जा रही है और एक 47 साल का, या यूं कहें कि 47 साल का नौजवान अभी भी प्रदेश में युवा दिलों की धड़कन बना हुआ है। sachinpilot के परिवार की बात कर लेते हैं। 15 जनवरी 2004 को sachinpilot की शादी फारूक अब्दुल्ला की बेटी सारा अब्दुल्ला से हुई और उनके 2 बेटे हैं। हालांकि जब विधानसभा चुनाव का नॉमिनेशन भरा जा रहा था तो उस समय sachinpilot के एफिडेविट में मैरिटल स्टेटस में लिखा गया अनमैरिड या फिर कहें डाइवोर्सी, वो काफी चर्चाओं में रहा था। ऐसे में sachinpilot के ना सिर्फ राजनीतिक करियर, इसके साथ ही उनकी पारिवारिक जीवन में भी काफी उतार चढ़ाव देखने को मिला था। लेकिन sachinpilot मजबूत थे, मजबूत हैं और मजबूत रहेंगे, ये बात उनके समर्थकों का कहना है और उनके समर्थक ही उनकी ताकत है। sachinpilot के जन्मदिन पर कुछ उनके जीवन के बारे में आपको बताने की कोशिश की थी। sachinpilot वो नाम जहां वो खड़े हो जाते हैं तो लाइन वहीं से लग जाती है। उनका राजनीतिक करियर अब परिपक्व होता जा रहा है। राजनीति में नए मुकाम उनका इंतजार कर रहे हैं। ऐसे में अब देखना होगा कि sachinpilot वो नाम जो युवा दिलों की धड़कनें हैं, राजनीति में एक परिपक्व नेता बन चुके हैं। राजनीतिक की अगर बात की जाए तो इस समय अपना एक अलग मुकाम रखते हैं। ऐसे में sachinpilot के सपने कब पूरे होंगे, ये देखने वाली बात होगी। आप देख रहे हैं TheNagariMedia, मैं हूं ललित वर्मा।